नमस्कार दोस्तों, जो लोग RRB NTPC का एग्ज़ाम फर्स्ट अटेम्प्ट में क्वालिफाई करना चाहते हैं, जो लोग RRB NTPC एग्ज़ाम के लिए सीरियस हैं, केवल वही लोग वीडियो को पूरा देखें, अदरवाइज आप वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। देखो दोस्तों, यहाँ पर मैं जो स्ट्रैटेजी बताने वाला हूँ उसके बेसिस पर आप 100% गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। देखो करना आपको क्या है, आपको भी पता है कि RRB NTPC एग्जाम से पहले हमारा रेलवे लोको पायलट का एग्जाम हो चुका है, आरआरबी ग्रुप डी का एग्जाम भी हो चुका है और आरआरबी एसआई का भी एग्जाम हो चुका है। तो इतने तीन एग्जाम रेलवे के पहले से ही कंडक्ट हो चुके हैं। तो इन तीन एग्जामों से हमने जो चीज़ सीखी है, जो पैटर्न हमने सीख पाया है, उसके बेसिस पर अगर आप एग्ज़ाम देंगे तो डेफिनेटली आपका ये एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा। अब देखो मैं आपको बताता हूँ कि आपको करना क्या है। देखो आप जो जिस भी कोचिंग में कोचिंग कर रहे हो या खुद से सेल्फ स्टडी कर रहे हो, आपको अपनी पढ़ाई जैसे कर रहे थे वैसे ही कंटिन्यू रखनी है। बस आपको एक काम करना है कि अभी जो क्वेश्चन देखो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ ये चीज़ बताऊंगा कि इस जो एनटीपीसी का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें कौन से एग्ज़ाम से क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं, और अगर आपको रिपीटेड क्वेश्चन मिल गए तो समझो कि आपका टाइम भी बचेगा और आप अच्छा स्कोर भी कर सकते हो। तो देखो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि क्वेश्चन रिपीट कहाँ कहाँ से हो सकते हैं। सबसे पहले तो देखो आरआरबी एएलपी का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके जितने भी शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन आए हैं, सभी शिफ्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चन से 10% क्वेश्चन आपको RRB NTPC में डेफिनेटली मिलने हैं तो मिलने हैं, क्योंकि यही काम हुआ था आरआरबी ग्रुप डी के टाइम पे। जब आरआरबी ग्रुप डी का एग्जाम हुआ था तो आरआरबी एएलपी के ज़्यादातर क्वेश्चन ग्रुप डी में रिपीट हो गए थे। तो उन बच्चों का सिलेक्शन डेफिनेटली हो जाएगा जिन लोगों ने एएलपी वाले क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे, उनको आरआरबी ग्रुप डी में बहुत फ़ायदा मिला था। उसी बेसिस पर सबसे पहले तो आरआरबी एएलपी का जितना भी क्वेश्चन है पीडीएफ में, जितना भी हर शिफ्ट में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, उनमें से 10% क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनको कर लेना। और ये इसका पीडीएफ आपको मिलेगा कैसे, मैंने आपको टेलीग्राम पर पहले से ही शेयर कर दिया है। इसी तरीके से आरआरबी ग्रुप डी में भी जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनसे भी 10% क्वेश्चन आपके रिपीट हो जाएंगे और वो रिपीट वाले क्वेश्चन आपको फिर से लगा लेने हैं। इसी तरीके से आर आर आरआरबी जो आ, का जो एसआई वाला पेपर हुआ था, आरपीएफ एसआई, उसके क्वेश्चन भी कर लेना, क्योंकि वहां से भी लगभग 5% क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। सबसे ज़रूरी चीज़ जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि जो पिछले बार जो RRB NTPC का एग्ज़ाम हुआ था उस एग्ज़ाम के क्वेश्चन भी आपको कर लेने हैं। तो RRB NTPC का जो एग्ज़ाम हुआ था उससे भी 10% क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो कुल मिलाकर यहाँ पर आपके लगभग मैं बताता हूं कि 30 से 40 परसेंट क्वेश्चन आपके रिपीटेड क्वेश्चन आपको मिलेंगे। और अगर आपने ये 30 से 40 परसेंट क्वेश्चन जो रिपीट होंगे, ये अगर पहले से आप करके चले जाते हो तो समझ लो कि क्या आपका सिलेक्शन कोई रोक सकता है। इसे कहते हैं प्लानिंग, इसे कहते हैं स्ट्रेटजी। मेहनत तो सभी लोग कर रहे हैं, जब आप इस स्ट्रेटजी से पेपर करेंगे तब जाकर आपका सिलेक्शन फाइनल होगा। अब यहाँ पर बात आती है कि सर आपकी चीज़ें मुझे अच्छे से समझ में आ रही हैं, लेकिन ये आरआरबी एएलपी के क्वेश्चन मिलेंगे कहाँ पर, या फिर आरआरबी ग्रुप डी, आरपीएफएसआई और आरआरबी, सबसे बड़ी बात है RRB NTPC का ये जो पूरा पीडीएफ है 2016 में ये पेपर हुआ था, 2016 की सभी शिफ्टों का ये जो क्वेश्चन पेपर है ये हमें कहाँ पर मिलेगा। तो वही चीज़ मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कि RRB NTPC का 2016 का हर एक शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन आपको मैं Telegram Channel पर प्रोवाइड करा रहा हूं, जिसका मैं आपको दिखाता हूं। ये आप देख सकते हैं, ये पीडीएफ मैं आपको शो करा रहा हूं। ये पीडीएफ है जिसमें कि पिछले यहाँ पर देखो साफ-साफ लिखा है RRB NTPC एग्जाम, और ये देखो 2016, 2016 के पूरे पीडीएफ यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। देखो ये पूरा क्वेश्चन है और ये मैं आपको पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट एक क्लिक से प्रोवाइड कराऊंगा। तो यहाँ पर देखो, तो दोस्तों आपको बता दूं कि मैंने अपने Telegram Channel पर इस पीडीएफ को शेयर कर दिया है। जितनी भी पीडीएफ इस वीडियो में मैंने बताई है सब अपने Telegram Channel जिसका नाम है Target Study IQ वहां पर शेयर कर रखा है। ये आप देख सकते हो, मेरे Telegram Channel का नाम है Target Study IQ, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे कैसे आपको ज्वाइन करना है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। देखो ये वाला पीडीएफ मैंने शेयर किया है जिसमें लिखा है RRB NTPC 2016 previous year के ऑल शिफ्ट के क्वेश्चन एक ही पीडीएफ में आपको मिल जाएंगे। और ये उसके नीचे रहा पीडीएफ, ये सेवेंटी थ्री एम बी, तिहत्तर एम बी का पीडीएफ है, क्योंकि इसमें लगभग 3000 पेज का पीडीएफ है। लगभग 3000 पेज का है, क्योंकि 2016 में अलग-अलग शिफ्टों में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे सब इसमें इंक्लूडेड हैं। तो इसको मेरे Telegram Channel से आप लोग डाउनलोड कर लेना, सो that आप ये रिपीटेड वाले क्वेश्चन अगर लगा लेते हो तो डेफिनेटली सिलेक्शन हो जाएगा। आप सभी लोग करना क्या है, गूगल प्ले स्टोर से Telegram App को डाउनलोड करना है और आपको वहां पर सर्च करना है Target Study IQ। जैसे ही सर्च करोगे आपको मेरा चैनल मिल जाएगा, जिसको आप ज्वाइन कर लेंगे और ज्वाइन करते ही आपको ये पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं ये लिंक प्रोवाइड करा देता हूँ। Thank you for watching this video.